तीन लेटर्स का छोटा सा शब्द केजीएफ जिसने इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री, प्रेजेंट, फ्यूचर सब कुछ बदल कर रख दिया, वो अब नई कंट्रोवर्सी में फंस चुका है। अंग्रेज तो चले गए, लेकिन तीन शब्दों की एक खतरनाक बीमारी छोड़ गए, डिवाइड एंड रूल, जिसने KGF chapter 2 को बीमार, बहुत बीमार बना दिया है। पूरा मामला क्या है? KGF chapter 2 का टीजर देखा, बवाल है ना, सारे रिकॉर्ड्स वगैरह सब कुछ तोड़ डाला। बाहर विदेश में लोग तालियों पे तालियां बजा रहे हैं, लेकिन यहाँ अपने देश में जलन से लोग आग बबूला हो गए हैं। इल्जाम लगाया गया है कि KGF chapter 2 का टीजर Copied है सर, वो भी एक चीज नहीं, काफी सारी चीजों पे उंगलियां खड़ी कर दी गई हैं। सबसे पहले केजीएफ के विलन संजू बाबा के कैरेक्टर अधीरा को कंट्रोवर्सी में घसीटा गया है, जिनका look popular web series Viking से हूबहू मिलता जुलता है। यहाँ तक कि फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील पे कॉपी पेस्ट और इनडायरेक्टली जीरो क्रिएटिविटी का इल्जाम लगाकर चोरी का माल इस्तेमाल करके फिल्म के कैरेक्टर को बिना किसी मेहनत के पॉपुलर बनाने के लिए अक्यूज किया गया है। अब बारी इस आइकॉनिक सीन की, जिसने टीजर को पॉपुलैरिटी दिलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इस पर भी कॉपी पेस्ट का इल्जाम लगाकर नकल मार के सीन को जैसे का तैसा रिक्रिएट करने पर सवाल उठाए गए हैं। लेकिन सिर्फ विजुअल्स ही नहीं, फिल्म के ऑडियो पे भी उंगलियां उठाई जा रही हैं। कुछ रिपोर्ट्स की बात माने तो टीजर में जिस बैकग्राउंड म्यूजिक का इस्तेमाल किया गया है वो हूबहू popular video game God of War से 100% मैच करता है। लेकिन ये सब तो कुछ भी नहीं है, इन लोगों से भी ऊपर है वो लोग जो टीजर के रिकॉर्ड ब्रेकिंग व्यूज पे भी सवाल उठा रहे हैं। कुछ लोग तो यहाँ तक बोलते हैं कि टीजर पे नकली व्यूज खरीदकर जबरदस्ती वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की कोशिश की गई है। और लास्ट में स्पेशल कैटेगरी उन महापुरुषों के लिए रखी गई है जो टीजर में लॉजिक और फिजिक्स जैसे शब्दों के मर्डर का इल्जाम लगाकर केजीएफ को चुटकुला बनाने की गलती कर बैठे हैं। ये जीप वाला सीन और मशीन गन से एक के बाद एक निकलती गोलियां कुछ लोगों के लिए फिजिक्स के रूल्स के खिलाफ है, जिसकी वजह से डायरेक्टर प्रशांत नील का मजाक बनाया जा रहा है। और जब इन सबसे भी पेट नहीं भरा तो फिल्म को लीगल नोटिस देकर स्मोकिंग सीन की वजह से टीजर को यूट्यूब से डिलीट करने की खबरें भी मार्केट में खूब उड़ाई गई हैं। अब सच क्या है सुनोगे, वही तीन शब्द जिनका जिक्र ऊपर मैंने सबसे पहले किया था, डिवाइड एंड रूल। मतलब केजीएफ से कम्पीट नहीं कर सकते तो पब्लिक को बांट दो और नेगेटिविटी का फायदा उठाकर फिल्म को नीचा दिखा दो। जब टीजर आया था तो सिर्फ तारीफें सुनने को मिली थी, फिर एक साथ video, audio, fake views, no smoking, ये सब कंट्रोवर्सी मार्केट में अचानक से क्यों और कैसे आ गई? बॉलीवुड में तो हर दूसरी फिल्म साउथ मूवीज की रीमेक ही बनती है, तब तो कोई दिक्कत नहीं होती, फिर केजीएफ को स्पेशली हाईलाइट करने का मकसद क्या है? जवाब सिर्फ एक है, पॉलिटिक्स यानी राजनीति, जो केजीएफ के खिलाफ बड़ी चालाकी से शुरू हो चुकी है। फिल्म को बदनाम करने का एक भी मौका नहीं छोड़ा जाएगा। अभी तो सिर्फ शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या। लोग इतना नीचे गिरेंगे आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। पर्सनली मुझसे पूछेंगे तो केजीएफ एक one of a kind film है, जो कहने के लिए तो एक्शन थ्रिलर है, लेकिन सेंटर में मदर सन के बॉन्ड को रखकर जो इमोशनल स्टोरी लाइन तैयार की गई है वो केजीएफ को एक लॉजिकल मास फिल्म बनाती है। क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, सारे सवालों के जवाब फिल्म में डिटेल्स के साथ दिए गए हैं। कुछ भी चीज फिल इन the blanks की तरह खाली नहीं छोड़ी गई है। रॉकी का केजीएफ जाना, केजीएफ में खुद को लोगों के बीच में छुपाना और फाइनली गरुड़ा को कुर्सी से हटाना, ये सब क्यों हुआ, कैसे शुरू हुआ, सारी चीजों का लॉजिकल एक्सप्लेनेशन कहानी में मिल जाएगा। फिल्म का थीम भले ही एक्शन है, लेकिन इमोशंस को ज्यादा फोकस में डालकर राजा की असली ताकत उसकी पावर या पैसा नहीं, उसके पीछे खड़े हुए लोग होते हैं। इस मैसेज को क्लियरली हाईलाइट करना केजीएफ का एक्स फैक्टर साबित होता है, वरना 100 में से 99 फिल्मों में सिर्फ महंगी महंगी गाड़ियां और खतरनाक बंदूक वगैरह को हवा में उछालकर एक्शन मूवीज को रिलीज कर दिया जाता है।
केजीएफ एक मास फ़िल्म है जिसका मकसद लोगों को सीट से खड़ा होकर सीट की तालियाँ बजाने पे मजबूर करना है, इमोशंस जो आपको साइंस की बुक में नहीं मिलेंगे। लास्ट में बस इतना बोलूँगी, KGF chapter 1 में रॉकी द मॉन्स्टर ने पर्दे के उस पार लोगों का दिल जीत लिया था और अब KGF chapter 2 में रॉकिंग स्टार यश पर्दे के इस पार लोगों को अपना फ़ैन बनने पे मजबूर करेंगे। रही बात कॉन्ट्रोवर्सी की, दम है तो फिर कॉम्पिटिशन में बगल में आकर खड़े होना सीखो, ये चीप तरीकों से केजीएफ का कुछ नहीं बिगड़ने वाला। नफरत से सिर्फ़ प्यार बढ़ता है, जलने वाले जलकर खुद राख हो जाएँगे। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊँगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.